नमस्कार दोस्तों एक तर रेसिपी में आपका स्वागत है आज में बनाने जारी हूं गनेश चतुर्थी श्पेशल मोदक जो गनेश जी को बहुत ही पसंद है आप भी फ्रेंड्स एक बार इस तरह से मोदक जरूर बनाए और अपने गनेश जी को भोग जरूर लगाए चलि मोदक बनाने के लिए घैसओं करेंगे करौए रखेंगे और कराई के अंदर हम देशी घी डालें अगर आपाश वालिवस्तों बडиниटे deeply कि यह उल दीख शी बाना खी्व तो अकर घी को हम अच्छे हो जाएगी और इसे चलाते हुए हमें लो फ्लेम पर भून लेना है हमें इस सूजी को दो से तीन मेंट तक भूनना है एकदम लो फ्लेम पे इसका कलर जादा चेंज नहीं करना है हमें ब्राउन सा कलर नहीं करना है बस हलका सा कलर चेंज हो जादा कलर हमें इसका नहीं चेंज करना है और continue चलाते हुए हम सूजी को भून लेंगे काजू बदाम काजू बदाम काट कर भी डाल सकते हैं अगर आप डालना चाहते हैं तो देखिए मैंने पाउडर बना लिया है इसे एक पाउल्मेंट निकाल लेंगे और केले को मैंने छील लिया है और काट लिया है एक केला लिया है मैंने और इसके अंदर हम एक कप ही दूट डाल देंगे मैंने आधा कप सूजी ली थी तो एक कप दूट डालेगा उसके अंदर मैजरमेंट के लिए आप कोई भी कटोरी या कप ले सकते हैं आप देख सकते हैं सूजी हमारी घुन गई है बहुती अच्छे से इसका बस हमें इतना ही कलर चेंज करना है जादा कलर चेंज नहीं करना है मैंने एकदम लोफलेम पे सूजी को पकाया है और अब हम इसके अंदर जाल देंगे आधा कप शुगर मैंने पीसी हुई शुगर लिये आप दाना शुगर का भी यूस कर सकते हैं और मीठा अपने हिसाब से कम जादा कर सकती हैं अगर आप थोड़ा जादा मीठा काते हैं तो दो से तीन चमर शुगर और डाल सकते हैं और अब हम इसके अंदर केले वाला दूप डाल देंगे जो हमने ग्रेंड करके रखा था और इसे अच्छे से मिक्स करतेंगे गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है फ्रेंड हाई नहीं र साथ में बच्चों को भी बहुत ही जादा पसंद आएगा आप जरूर ट्राय कीजिए गा और इस तरह से मुद्दक बनाईएगा और अपने गिनेजी को जरूर भोग लगाईएगा अब हम इसके अंदर आदी चमच के करीब इलाइची का पाउडर डाल देंगे आप दो त इसके अंदर बिल्कुल भी लंज नहीं होने चाहिए आप देख सकते हैं धीर दीर काफी गाड़ा हो गया है आप देखेंगे कि थोड़ी देर में ही यह पैन चोड़ने लगा है अब हम इसको मावे जासा टेस देने के लिए इसके अंदर एक से देड़ चमच मिल्क डालना चाहें तो टाल सकते हैं देखें एक दिम डो की फोम में आ गया है और पैन भी छोड़ने लगा है अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे तेक फ्रेंड में निकाल लिया है इस पैचुला से भी हम छोडा लेंगे दो को और इसे हम फैला देंगे ताकि यह थोड़ा ठंडा हो जाए अब हम इसे डो के दो हिस्से कर लेंगे क्योंकि एक में हम थोड़ा फ्रूट कलर मिलाएंगे यह आप्शनल है आप पूरे वाइट भी बना सकते हैं देखिए इसको हम अलग रख देंगे कि अब हम इसके अन्दर दो पिंच के करीब फ्रूट कलर मिला लेंगे मैंने यलो फूट कलर लिया है आप लिक्विट फ्रूट कलर भी यूज कर सकते हैं अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्रूट कलर जो है पूरी तरह ऑप्शनल है अगर आपको पसंद हो तो डाले बना ना डाले और इससे यह मोदक जो है दिखने में बहुती सुंदर लगेंगे और खाने में तो यह टेस्टी बने ही है बहुती टेस्टी बनते फ्रेंट जरूर ट्राय किजेगा बस इस तरह से कंटीनू हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करना है कहीं से वाइट कहीं से येलो नहीं होना चाहिए देखिए मैंने बहुती अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है अब हम इसके छोटे-छोटे से सलेंडर बना लेंगे देखिए इस तरह से सलेंडर बना लेंगे सबी सिलेंडर मैंने बना लिए हैं अब हम वाइट वाले डूके भी इसी तरह सिलेंडर बना लेंगे देखे इस तरह से यह एकदम ठंटा हो गया है देखे मैंने दोनों के येलो और वाइट दोनों सिलंडर बना लिए है अब हम लेंगे मोदक मोल्ड ये बजार में बहुत ही आसानी से मिल जाता है मैंने इसे ग्रीज कर लिया है अब हम येलो वाला पार्ट लेंगे एक जादा रहें तो थोड़ा निकाल दें फ्रेंट्स क्योंकि मोदक मोल जो है वो थोड़ा छोटा है फ्रेंट्स इस मोदक को आप अपने हिसाब से बना सकते हैं येलो पार्ट नीचे वाइट पार उपर भी दे सकते हैं ये डबल शेट का मोदक जो है दिखने में तो सुंदर लगेगा ही खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनता है आप एक बार इस तरह से मोदक जरूर बनाएं बहुत ही आसान है मुल्ड के अंदर मोदक बनाना देखिए बहुत ही सुंदर हमारा मोदक बनकर बिल्कुल त्यार हो गया है किता सुंदर दिख रहा है इसे हम प्लेट मे बहुत ही आसान तरीका है मोल्ड के अंदर बहुत ही जल्दी मोदक बनकर त्यार हो जाते हैं बिलकुल भी महनत नहीं लगती है देखिए त्यार हो गया है और हमें सभी मोदक इसी तरह बना कर त्यार कर लेनी है और फ्रेंड एक बार तो जरूर ट्राय कीजेगा और अपने गनेजची को इस तरह से मोदक बना कर जरूर खिलाएगा यह जितने दिखने में सुन्दर लगते हैं खाने में उतने ही टेस्टी है देखिए मैंने तीसरा म इसी तरह मोदक बना लिए है सब्ही बना कर त्यार कर लेंगे आこ देखिए मिनेजमें इसी तरह मेंम हम इस सर्व कड़ेंगे पिस्ते की कथरने से जिससे धिखने में बहुत ही सुन्दर लगेगा और खाने में तो यह टेस्टि बना ही है आप आप एक पार तो जरूर बनाईएगा और गनेजी को भोग जरूर लगाएगा और यह बचों और बड़ों सभी को काफी पसंद आएगा फ्रेंड्स हमारे टेस्टी से मोदक तियार हैं खाने के लिए बहुत ही टेस्टी बने है और दिखने में जित्ते सुन्दर लग रहे हैं खाने में उतने ही टेस्टी है आप एक पार जरूर बनाईएगा फ्रेंड्स अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जादा से ज्यादा शेर करें लाइक करें एकता रेसिपी चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें फिर मिलेंगे नई रेसि